नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं प्रोफेशनल रिपेयर चैनल, मैं आपका अपना दोस्त संजय। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि दोस्तों जो आप वॉशिंग मशीन देख रहे हो, हमारी एलजी की एट के जी की फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन, और हमें कैसे यूज़ करना, डिस्पेंसर ओपन करके डिटर्जेंट डाल के हमें बंद कर देना है। और जैसे हम लोग इसको बंद करेंगे, बंद करने के बाद हमें क्या है कि आप इसको पहले भी कर सकते हैं और उसके बाद भी कर सकते हैं। आपको डोर को ओपन करना है, डोर को ओपन करके आपको कपड़े को इसके अंदर डाल देना है। यहाँ तक तो बेसिक चीज़ें हो जाती हैं। जो मेन कन्फ्यूज़न होती है, जो आपने कपड़े डाले उसको आपको कौन से मोड पे, आपको कौन से कैटेगरी में और कौन से साइकिल में आपको यूज़ करना है, जिसकी वजह से कपड़े आपके ख़राब ना हो, वॉशिंग क्वालिटी अच्छी रहे, कपड़े आपके फटे ना। तो इसमें बहुत सारी कन्फ्यूज़न होती है, लेकिन इस वीडियो में आपको सारी कन्फ्यूज़न क्लियर होने वाली, क्योंकि इसमें जितने भी आपके वॉशिंग के प्रोग्राम दिए उस प्रोग्राम को मैं एक एक करके आपको एक्सप्लेन करूँगा कि कौन सा प्रोग्राम है, आपको उसमें कौन सा साइकिल, कौन से कपड़े आपके धुले जाएंगे, वाटर का टेम्परेचर कितना रहेगा, आरपीएम क्या रहेगा और कैसे आप उसको उसमें एडिशनल फीचर्स भी ऐड कर सकते हो। जैसे कि ये हमारा केनोबा है और इसको हम लोग इस तरह से रेगुलेट करते हैं, तो ये इसमें साइड पे आपकी लाइट जलती है, जिस लाइट पे ये जलेगी वो प्रोग्राम आपका उस पर सेट हो जाएगा और आपको सिर्फ स्टार्ट करना है। तो एक बार जैसे कि ये सारा प्रोग्राम है उसको हम लोग कैसे यूज़ कर सकते हैं। नॉर्मल जो आपके लेफ्ट हैंड पे है वो हमारा स्टीम साइकिल। स्टीम साइकिल का मतलब कि इस प्रोग्राम में पानी का टेम्परेचर जो है वो बढ़ जाएगा। उसको सेट करने के लिए फर्स्ट हमारा जैसा कि कॉटन, जो कॉटन के हमारे कपड़े इसमें रहेंगे, कॉटन के कम कपड़े हमें यूज़ करना है कॉटन में, और उसमें जैसे कॉटन के शर्ट्स हो गए, ये सारी चीज़ें हमारी रंगीन शर्ट्स हो गई, ये सारी चीज़ें रहेंगी जो थोड़ी कम गंदे हैं। और उसके साथ साथ इसमें जो वाटर का टेम्परेचर रहेगा 40 डिग्री रहेगा। जो दूसरे नंबर पे हमारा कॉटन प्लस है, कॉटन प्लस में जो है कॉटन के बड़े कपड़े हैं, ज़्यादा गंदे कपड़े हैं और ज़्यादा लोड है, तो उसके लिए आपको कॉटन प्लस है। इसमें वाटर का टेम्परेचर आपका 60 डिग्री रहेगा। इसके नीचे जो हमारा तीसरा रहता है वो रहता है टर्बो वॉश। टर्बो वॉश में हमें वो कपड़े यूज़ करने हैं, जैसे सिल्क कपड़े हो गए, डार्क कलर के कपड़े हो गए, ये सारे कपड़े हम लोग यूज़ करेंगे टर्बो वॉश में फोर्टी फिफ्टी नाइन मिनट के लिए। और इसके साथ नीचे वाला जो है आपका मिक्स फैब्रिक है, मिक्स फैब्रिक में आपके टोटल मिक्स कपड़े आते हैं, बट इसमें जो ज़्यादा ज़्यादा कलर वाले कपड़े उसको आपको नहीं धुलना है, नहीं तो उसमें जो रंग छूटे वो बाकी भी आपके कपड़े को ख़राब कर सकता है। तो ऐसे कपड़े को आपको निकाल के अलग ही वॉश करना है। इसके बाद नीचे जो अगला हमारा नंबर आता है वो आता है ईजी केयर का। ईजी केयर में जो वाटर का टेम्परेचर जो आपका मिक्स फैब्रिक में फोर्टी डिग्री रहता है और आपका ईजी केयर में भी फोर्टी डिग्री, इसमें आपके कपड़े रहेंगे वो कैजुअल पैंट हो गया, कैजुअल शर्ट हो गया, इस टाइप के कपड़े आप इसमें वॉश कर सकते हैं। उसके नीचे जो अगला रहता है वो रहता है एलर्जी केयर। एलर्जी केयर में जैसे आपके आ, किसी बीमार आदमी के कपड़े हैं, जैसे बेडशीट हो गया, कवर हो गया, ये हो गया, चूँकि इसमें ज़्यादा सारे बैक्टीरियाज होते हैं तो इसके लिए वाटर का टेम्परेचर हमारा सिक्सटी डिग्री रहेगा, तो इसमें हमारा स्टीम जो यूज़ करेगा तो इसकी वजह से आपको एलर्जी केयर यूज़ करना। उसके बाद जो अगला आता है वो बेबी केयर। बेबी केयर में आपका जो बेबी के क्लॉथ्स हैं वो सारे, चूँकि वो कम गंदे हो, लाइट लाइट आ, लाइट स्टेन के साथ हो तो उसको आपको यूज़ करना है। और इसमें जो रहेगा कपड़े वो जेंटल टाइप के कपड़े रहते हैं, क्योंकि बच्चे के कपड़े बहुत सॉफ्ट होते हैं, तो इसके लिए बेबी केयर में वाटर का टेम्परेचर आपका सिक्सटी डिग्री आएगा और बच्चे और इसका जो जेंटल मोड पे ये हमारा चालू रहता है। इसके बाद जो हमारा दूसरे साइड का रहता है, ये हमारे जो ठंडे पानी में कपड़े धुलते हैं, इसका पानी का टेम्परेचर भी आप थर्टी डिग्री से ज़्यादा नहीं बढ़ा सकते। डेलिकेट में आपके जो कपड़े आते हैं वो पार्टी वेयर के कपड़े रहते हैं, जिसमें सितारे ये सारी चीज़ ज़्यादा रहती है। हैंड एंड वूलन में आपके वो कपड़े हैं जो आप आराम से हाथ से इधर उधर करके धुल सकते हो, जो कपड़े फटे ना। और स्पोर्ट्स वेयर में आपके जॉगिंग वाले टू में आप ब्लैंकेट सोफा कवर ही कर सकते हैं। टब क्लीन आपका मंथ में एक बार क्लीनिंग के लिए यूज़ करना है। डाउनलोड साइकिल जो होता है आपका रिंस प्लस स्पिन के लिए रहता है, जब भी आपको ज़रूरत पड़ेगी सिर्फ खंगालने और सुखाने के लिए। उसके बाद इसके साथ जो हमारा एक्स्ट्रा ऑप्शन होते हैं उसको ये साइड पे इसको कुछ मॉडल के आ, कुछ पर्टिकुलर program के साथ एक्टिवेट कर सकते हैं। जैसे कि आपका ये दिख रहा है टर्बो वॉश है, इसको भी आप एक्टिवेट कर सकते हैं किसी program. एक्स्ट्रा रिंस अगर आपके कपड़े में थोड़े सर्फ रहे हैं तो उसमें आप एक्स्ट्रा रिंस ऐड करके washing की क्वालिटी आप बढ़ा सकते हैं। प्री वॉश एक एडिशनल वॉश है जो कि ज़्यादा गंदे कपड़े हैं, स्टेन वाले कपड़े हैं, तो उसमें आपको डिटर्जेंट जो है दोनों साइड आपको डालना होता है। डिले एंड क्या है कि जब भी आपको washing machine को लगता है तीन घंटे चार घंटे आपको डिले करना है तो डिले एंड आप यूज़ कर सकते हो फिनिशिंग टाइम में। प्लस ऐड आइटम का रहता है कि जैसे आपने इसके अंदर कपड़े डाल दिए और आपने मशीन स्टार्ट कर दी, आपको ऐसा लगता है कुछ कपड़े आपके बाहर रहेंगे और आपको कपड़े उसके अंदर डालने हैं, तो अभी जैसा ये ऐड आइटम की बटन जलती रहेगी, जैसे इस बटन को आप प्रेस करोगे उस टाइम पर डोर ओपन हो जाएगा और कपड़े उसके अंदर आप डाल सकते हैं। उसके साथ साथ यहाँ पे आपका रिंस प्लस टेम्परेचर की बटन है, तो बाय डिफ़ॉल्ट तो अपने हिसाब से सेट करेगा, बट उसमें भी आप उसको मैनिपुलेट कर सकते हो कुछ ऐसी जगह पे जितना वो कंफर्टेबल रहेगा। उसके अलावा इसमें आपका कुछ और भी एडिशनल चीज़ें हैं, जैसे कि इसमें आपको प्री वाश के बटन को तीन सेकंड प्रेस करेंगे तो हमारा इंटेंसिव भी एक्टिवेट हो जाएगा किसी program के लिए। और उसके साथ साथ जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो, इसमें डिले एंड के बाद एक वाईफाई का सिंबल, तीन सेकंड अगर हम लोग बटन को प्रेस करेंगे तो वाईफाई भी इसमें ऑन हो जाएगा। वाईफाई के लिए आपको फ़ोन में इसका एप्लीकेशन होता है जो डाउनलोड कर सकते हैं, उसे आप इस washing machine को अपने फ़ोन से ही ऑपरेट कर सकते हैं। बाकी इसके साथ साथ जब भी आपका ये कनेक्ट हो जाएगा तो जो ऐड आइटम की बटन है उसको आप कुछ टाइम तक प्रेस करेंगे तो उसमें आपका रिमोट स्टार्ट लिखा हुआ है, तो आप अपने फ़ोन से भी इस washing machine के program को भी सेट कर सकते हैं, ऑन ऑफ भी कर सकते हैं और इसमें फंक्शन को आप प्रॉपर तरीके से एकदम ऑपरेट कर सकते हैं। बाकी इसमें जैसे कि जो जो चीज़ें हैं इंडिकेटर पे आपको शो करता रहेगा, ए आई वॉश भी है, ऊपर जो इंडिकेटर वॉश का है, रेंज का है, प्लस स्पिन का है, प्लस नीचे चीज़ें हैं, प्लस ये जो है washing machine का डोर है। जैसे कि हम लोग ओपन करेंगे कंप्लीट होने के बाद, तो कपड़े को निकालने के बाद जब washing कंप्लीट हो जाएगा तो यहाँ पे हमें ये सारी चीज़ों को देख लेना है कि कपड़े के कुछ रेसे धागे जो है हमारे गैस्केट पे आके पड़ते हैं, या तो जब भी हम लोग कपड़े इसके अंदर डालें तो फर्स्ट हमें इसका कॉइन है, आल्पिन है, सिक और उसके साथ साथ कुछ पिन है, तो सारी चीज़ों को फर्स्ट निकाल लेना है। ये सारी चीज़ को निकालने के बाद ही कपड़े डालने हैं, बट उसके बाद भी जब भी आप कपड़े निकालें तो इसमें कुछ रेशे धागे रह जाते हैं तो उसको आपको निकाल लेना है। फिर उसको निकालने के बाद कुछ टाइम तक ये दस मिनट तक डोर को ओपन करना है। ओपन करने के बाद फिर आपको ये बंद करना है। अगर
अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को मोस्टली सब्सक्राइब कर दीजिए। ऐसे आपको इन्फॉर्मेटिव वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पे आपको मिलते रहेंगे। तो चलिए।